C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे आसपास का चौबीसवां पाठ, jeevan का जाल। यहाँ कुछ चित्र दिए गए हैं, जो हैं पेड़ पौधे, सांप, गिलहरी, पानी, सूरज, घास, pakshi, चंद्रमा, गाय, चूहा, मिट्टी, घर, हवा। अब तक तुमने करीब करीब ये पूरी किताब सुन ली होगी। तुमने पेड़ पौधों, जानवरों, पानी, घर, वाहनों तथा और भी कई चीज़ों के बारे में सुना और सोचा। क्या तुम बता सकते हो कि हमने इन चीज़ों के बारे में कुछ जानने और सोचने की कोशिश क्यों की? चित्रों में दिखाई गई चीज़ों से हमारा क्या नाता है? चलो पता लगाएँ। सबसे पहले दी गई खाली जगह में अपना चित्र बनाओ। अब अपने चित्र से एक लाइन खींचकर उन चीज़ों को जोड़ो जो तुम्हें अपने जीने के लिए बहुत ज़रूरी लगती हैं। क्या तुमने खुद को घर से जोड़ा? देखें घर किन किन चीज़ों से जुड़ता है। पहले सोचो घर किन किन चीज़ों से बनता है। लकड़ी जो पेड़ से मिलती है, ईंट जो पानी और मिट्टी से बनती है, मिट्टी हमें ज़मीन से मिलती है, पानी हमें नदी, तालाब, कुएँ या बारिश से मिलता है। तुम समझ गए ना घर को किन चित्रों या शब्दों से जोड़ना है? अब इसी तरह एक एक करके सभी चीज़ों को दूसरी चीज़ों से जोड़ो। यह सब करने में हो सकता है तुम्हें कुछ और चीज़ों के नाम लिखने की ज़रूरत पड़े। इतना सब करने पर क्या बना? बन गया ना एक बड़ा सा जाल। यह जाल देखकर तुम क्या समझे? तुमने जो जाल बनाया है उसे अपने दोस्तों को दिखाओ और उनका बनाया हुआ जाल भी देखो। क्या सब एक जैसे हैं? साथियों के साथ इस पर चर्चा भी करो। jeevan का जाल। अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे आसपास का चौबीसवां और आखिरी पाठ। इसी के साथ ये पुस्तक भी यहाँ समाप्त हुई। प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.